Mycomputerskills computer class में आप सभी का स्वागत है। मैं जयपाल सिंह राजपूत, यूनिट नंबर 38 के अंदर हम आज पढ़ रहे हैं एम एस एक्सेस। इसके अंदर हम आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंसर्ट मेन्यू। इंसर्ट मेन्यू का पार्ट वन हम पढ़ने जा रहे हैं और देखते हैं कि पार्ट वन के अंदर इंसर्ट मेन्यू में कौन कौन से ऑप्शन आज सीखने हैं। ठीक है फ्रेंड, यहाँ से हम एम एस एक्सेस को ओपन करते हैं और देखिए यहाँ पर फाइल, एडिट, व्यू, आज हमारा इंसर्ट वाला जो ऑप्शन है उसको हम सीखना चाह रहे हैं, menu bar. देखिए इंसर्ट का मतलब होता है लेकर आना। आपने देखा होगा कि फाइल का काम होता है कि कोई भी न्यू दस्तावेज होता है उससे संबंधित यदि उसको सेव करना, एडिट करना है, उससे रिलेटेड हम वर्क कर रहे थे। एडिट में जब हम वर्क कर रहे थे तो वहाँ पर सुधार से संबंधित था, किसी को फाइल को कट करना, कॉपी करना, पेस्ट करना, इस टाइप के हमने एडिट से रिलेटेड काम किए थे। व्यू पर जब हमने देखा था तो सभी फाइल्स को देखना था हमें व्यू कर कर के किस टाइप से अलग अलग प्रकार के व्यूज़ दिखते हैं उनके, जिसमें एक बार दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, large icon, small list, details, arrange, properties वगैरह, ऑब्जेक्ट, टास्क पेन, ये सारी चीज़ें हमें दिखाई दे रही थी। इसके बाद आज पढ़ने वाले हैं हम इंसर्ट। देखिए इंसर्ट के अंदर क्या होता है कि आपको नॉर्मली टेबल पर क्लिक करते हैं तो वे सारी टेबल्स हमें ओपन होकर दिखाई नहीं देती, बट यहाँ से हम इनके पॉपअप मेन्यू ओपन हो जाएंगे, डिस्प्ले हो जाएंगे। यहाँ से हमें ए टू जेड जानकारी है इसकी मिल जाएंगी। कैसे मिलेंगी? सबसे पहला ऑप्शन से हमारा है टेबल। हम टेबल ऑप्शन पर जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर create a new table in data sheet view, जो अपन पहले वाली टेबल बना रहे थे हम वही पहला वाला है, दूसरा वाला डिज़ाइन व्यू, तीसरा है टेबल विजार्ड, चौथा है इंपोर्ट टेबल और पांचवा है इसमें लिंक टेबल, जिनकी video मैंने आई बटन के अंदर आपको इनकी सारी की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से इनको देख सकते हैं। ये पांचों टेबल पर मैंने video पहले ही बना चुका हूँ, तो आप वहाँ से इनको सीख सकते हैं। और मैंने यहाँ से इंसर्ट में से भी आपको इन टेबल के बारे में जानकारी दे दी है। ठीक है, नेक्स्ट है इसके अंदर क्यूरीज। ठीक है, क्यूरी में यहाँ पर designing view, simple query wizard, cross query wizard है ना, फाइंड डुप्लीकेट क्यूरी विजार्ड और फाइंड अनमैच क्यूरी विजार्ड, ये पांच प्रकार की क्यूरीज होती है। ठीक है, इनका भी इस्तेमाल आप video में देखकर आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद क्यूरी के बाद आते हैं हमारे फॉर्म। जितने भी प्रकार के हमें फॉर्म बनाना है, वैसे तो क्या है डिज़ाइनिंग व्यू और फॉर्म विजार्ड, ये दो प्रकार के फॉर्म पर हम वर्क करते हैं। यहाँ से फॉर्म विजार्ड के अंदर से भी आप Columnar, tabular, data sheet, private table, chart, report, ये सारे फॉर्म का आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अलग अलग प्रकार के फॉर्म्स हैं, इनके डिज़ाइन हैं और इनके लेआउट्स यहाँ पर दिए हुए हैं। आप जो आपकी आवश्यकता हो उस टाइप से आप यहाँ से फॉर्म सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आपके वो टेबल सेलेक्ट करना है जिस टेबल पर आपको वर्क करना है, और ये फॉर्म आसानी से डिस्प्ले हो जाएगा, जिन्हें आप नेक्स्ट video में आप ओपन करके यहाँ से इसको देख सकते हैं। वहाँ आपको ये सारी जानकारियाँ इनके फॉर्म से रिलेटेड आपको मिल जाएगी। ठीक है, फॉर्म के बाद आता है रिपोर्ट। रिपोर्ट क्या होता है, आपने देखा होगा कि कोई भी ब्लैंक पेज के ऊपर हमारी शीट की सारी जानकारियाँ हमें शो होती है, दिखाई देती है, उसको हम रिपोर्ट बोलते हैं, रिपोर्ट फॉर्म। ठीक है, अब रिपोर्ट में अलग अलग प्रकार की रिपोर्ट्स हम डिज़ाइन कर सकते हैं। डिज़ाइन व्यू है, रिपोर्ट विजार्ड है, ऑटो रिपोर्ट कॉलम है, ऑटो रिपोर्ट टेबलर है, चार्ट विजार्ड। आप सोच रहे होगे कि सर इनका प्रैक्टिकल करके नहीं दिखा रहे हैं, मैं आपको सिर्फ ओनली इनके बारे में जानकारी दे रहा हूँ, क्योंकि आगे हमने इनके सबके प्रैक्टिकल कर चुके हैं। इनके वीडियोस आपके आपको दिख जाएंगे, तो इनके वीडियोस आप सर्च कर लीजिए। आई बटन में भी मैं इनका लिंक दे दूंगा, आप वहां से इन सारी वीडियोस को देख सकते हो, समझ सकते हैं कैसे आपको रिपोर्ट्स जनरेट करना बनाना है। ठीक है, इसके बाद आता है आपका page, macro, module, class, auto form. Auto form से ऑटोमेटिकली आप फॉर्म बना सकते हो, और ऑटो रिपोर्ट, देखिए ऑटोमेटिकली आपके पास फॉर्म बन जाएगा, सिर्फ आपको क्लिक करना है और यहाँ से इस फॉर्म को बढ़ाते रहना है। ठीक है, तो इस प्रकार से भी आप इसमें काम कर सकते हैं। रिपोर्ट को मैं थोड़ा सा और बता देता हूँ। रिपोर्ट के अंदर क्लिक करेंगे, रिपोर्ट अपने आप जनरेट हो जाएगी। देखिए इस टाइप से ms Access में क्या होता है कि इंसर्ट मेन्यू का आसानी से अपन हम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर हमारी इंसर्ट मेन्यू आज ख़त्म हो गई है। ठीक है, ये समाप्त हो गई है। इसके बाद हम आगे वाला menu bar पढ़ेंगे, टूल्स। ठीक है, video कैसा लगा, video अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और video dekhne ki liye thank you very much.